हाय गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Frog Jump का सॉल्यूशन। तो यार क्वेश्चन क्या कहता है कि हमें एक एरे मिलेगा असेंडिंग order में जो स्टोन्स की पोजीशन को बताता है। मतलब एक river है, उसमें कहीं कहीं पे कुछ पत्थर रखे हुए हैं, राइट। और ये मान के चलो कि वो पत्थर स्टेबल है, ठीक है। तो उन पत्थर की पोजीशन इस एरे में बताई गई है कि किस किस पोजीशन के ऊपर आप स्टोन पा सकते हो। फिर बोला गया कि एक frog ट्राई कर रहा है river को क्रॉस करने के लिए, तो भाई ऑफ कोर्स उसको स्टोन्स के ऊपर ही जंप करना पड़ेगा, राइट। अब कुछ कंडीशंस हैं भाई, वो फर्स्ट स्टोन के ऊपर होता है स्टार्टिंग में, स्टोन नंबर जीरो के ऊपर, और वहां से सिर्फ एक का ही जंप अलाउड होता है, राइट। अच्छा, फिर किसी भी पत्थर के ऊपर आया तो वहां से कौन सा जंप उसको अलाउड होगा, वहां से उसको ये तीन जंप अलाउड है। अगर लास्ट जंप के का था उसके पास ये तीन ऑप्शन होंगे, के माइनस वन का जंप ले सकता है, के का जंप ले सकता है और k+1 का फ्रॉम द करंट स्टोन, ठीक है। तो अगर वो लास्ट स्टोन के ऊपर पहुंच जाता है तो उसने river क्रॉस कर दी, अदरवाइज वो river क्रॉस नहीं कर पाएगा। तो बस हमें ये बताना है कि क्या frog river क्रॉस कर सकता है या नहीं, राइट। एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं इसको, ठीक है यार। देखो ये एरे गिवन है, तो मैंने स्टोन्स कुछ इस तरह से दिखा दिए कि एक है जीरो पोजीशन के ऊपर, एक है फर्स्ट, सेकंड पोजीशन पे कोई स्टोन नहीं है तो यहाँ पे वाटर है, थर्ड स्पॉट के ऊपर स्टोन है, फोर के ऊपर नहीं है, फाइव के ऊपर है, सिक्स के ऊपर है, सेवन के ऊपर नहीं है, eight, then twelve, then seventy, right. तो अब आपको बताना था कि अगर frog यहाँ से जंप करना स्टार्ट करता है, अगर frog यहाँ से जंप करना स्टार्ट करता है तो क्या वो इस सेवनटीन वाली पोजीशन तक पहुंच पाएगा, ठीक है। सेवनटीन तक पहुंच गया तो मतलब उसने river पार कर ली, राइट। ये बताना था मैं, ठीक है। चलो देखते हैं। तो सबसे पहले ना वो स्टोन नंबर जीरो के ऊपर होता है और उसके पास एक ही ऑप्शन होता है कि एक का जंप लगा दे, तो यहां से वो एक का जंप लगाएगा और वो पहुंच जाएगा स्टोन नंबर वन के ऊपर, ठीक है। स्टोन नंबर वन के ऊपर पहुंच गया। कितने का जंप लेते हुए पहुंचा है हमें पता होना चाहिए, कितने का जंप लेते हुए पहुंचा है। तो एक का जंप लेते हुए पहुंचा था, तो अब इसके पास ऑप्शन होगा जीरो का जंप लगा सकता है, वन का जंप लगा सकता है, टू का jump. Zero is not really an option, ठीक है। अब यहां से इसके पास दो ऑप्शन है, राइट। एक का जंप लगाते हुए यहाँ पे पहुंचा है तो यहां से आगे एक का जंप लगा सकता है या दो का जंप लगा सकता है, ठीक है। अगर इसने एक का जंप लगाया होता तो पानी में जाता, अगर इसने दो का जंप लगाया होता, यहां से दो का जंप लगाया होता तो पहुंचता है यहाँ पे, राइट। लेट्स से दो का जंप लगा के यहाँ पे आ गया, तो अब जब मैं थ्री पे आया हूँ ना, जब ये थ्री पे पहुंचा है, इसको पता होना चाहिए कि थ्री के पास कौन कौन से ऑप्शन है। तो थ्री से कितने का जंप अलाउड है, ये दो का जंप लगा के आया है, एक का जंप भी अलाउड होगा, दो का जंप भी अलाउड होगा और तीन का जंप भी allowed, right. K minus one, K and K plus one, ये तीनों ऑप्शन होते हैं, राइट। तो देखो अब यहां से वो एक का जंप लगाएगा तो पानी में ही जाएगा, दो का जंप लगा के फाइव पे जा सकता था, तीन का जंप लगा के सिक्स पे जा सकता, ठीक है, दोनों ही ऑप्शन है उसके पास। तो जब वो दो का जंप लगा के फाइव पे जाएगा, और फिर हो सकता था कि दो का जंप लगा के यहाँ पे गया और एक का जंप लगा के सिक्स के ऊपर चला जाता, तो काफ़ी ऑप्शंस रहेंगे उसके पास। बस मैं एक चीज़ चाहता हूँ कि जब मैं फाइव के ऊपर आऊँ, मेरे को ये पता हो कि फाइव से कौन कौन सा जंप अलाउड है, ठीक है, फाइव से कौन कौन सा जंप अलाउड है, ठीक है। तो यहाँ से मैं फाइव पे भी जा सकता हूँ, सिक्स पे भी जा सकता हूँ। तो लेट से अगर मैं फाइव पे जाता, ठीक है, मैं थ्री पे खड़ा होकर फैसला कर रहा हूँ कि अगर मैं फाइव पे जाता तो दो का जंप लगाते हुए जाता, ठीक है, दो का जंप लगाता फाइव पे पहुंच जाता, और क्योंकि दो का जंप लगाते हुए जा रहा हूं तो नेक्स्ट ऑप्शंस मेरे पास अवेलेबल रहेंगे फाइव से जंप करने के लिए एक, दो और तीन का जंप, है ना, क्योंकि लास्ट जंप अगर के का था तो K minus one, K and K plus one, ये तीनों ऑप्शन होते हैं आपके पास, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू, भाई थ्री से भी तो जंप लगा के आ सकते थे, थ्री से डायरेक्टली तीन का जंप लगाते और सिक्स पे पहुंचते, है ना, सिक्स पे भी जा सकते थे, सिक्स पे भी जा सकते थे। तीन का जंप लगाते हुए पहुंचूंगा पर, तो मैं तीन का जंप लगाते हुए पहुंच रहा हूं, तो ऑफ कोर्स सिक्स के पास ऑप्शन होगा दो का जंप, तीन का जंप और चार का जंप लगाने का, राइट। कैसे होगा, के का जंप लगा के आए हो तो K minus one, K and K plus one, ये तीनों ऑप्शन रहेंगे आपके पास, राइट। तो अब देखो भाई फाइव, लेट्स से कि अब कौन सा जंप लेंगे, टू वाला लेंगे, थ्री वाला लेंगे, दोनों पॉसिबिलिटी डिस्कवर करनी पड़ेगी ना। हो सकता है कि यहाँ से फाइव से होकर रास्ता आ रहा हो, या हो सकता है कि सिक्स से होकर रास्ता आ रहा हो, हाँ, हमें तो दोनों ही पॉसिबिलिटी डिस्कवर करनी पड़ेगी, राइट। तो अब मैं फाइव के ऊपर आता हूँ और फाइव से देखूंगा कि कौन कौन से जंप्स अलाउड है। एक का जंप अलाउड है, दो का जंप अलाउड है, तीन का जंप अलाउड है, ठीक है। तो वो जब मैं फाइव पे खड़ा होता हूँ, मेरे मेरे पास ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि यहाँ से कौन कौन से जंप अलाउड है, राइट। फिर जब मैं सिक्स पे आऊँगा तो सिक्स पे आते ही मुझे इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि यहाँ से कौन कौन सा जंप अलाउड है, ठीक है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मेरे को एक इन्फॉर्मेशन चाहिए भाई हर स्टोन के अगेंस्ट कि वहाँ से कौन कौन सा जंप आपको अलाउड है, ये इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं प्रिजर्व कराता हूँ। मैंने एक हैश मैप लिया और ये जो स्टोन्स है ना, ज़ीरो को डाल दिया, वन को डाल दिया, थ्री को डाल दिया, five, six, eight, twelve and seventeen, इन सबको हैश मैप में डाल दिया, ठीक है। अब ज़ीरो के सामने वन रख दिया है ना, ज़ीरो के सामने वन मतलब कि भाई एक का जंप तो यहाँ से अलाउड है। तो इस हैश मैप में मैं क्या इंफॉर्मेशन स्टोर करवाने वाला हूँ, हैश मैप में ये स्टोर होगा, वन के सामने स्टोर होगा कि वन से कौन कौन सा जंप अलाउड है, थ्री के सामने थ्री से कौन कौन सा जंप अलाउड है, फाइव से कौन कौन सा जंप अलाउड है, एंड सो ऑन। तो चलिए शुरू करते हैं। ज़ीरो से एक का जंप अलाउड होता है और वो जंप है वन, ठीक है। अब आया मैं वन के ऊपर, ठीक है, नेक्स्ट मिला मुझे वन, तो वन के ऊपर आया, यहाँ से कितने का जंप अलाउड है, अपडेट तो करा ही नहीं आपने, तो पहले अपडेट करना चाहिए था, राइट। तो देखो मैं कैसे अपडेट करता हूँ। सबसे पहले मुझे, मुझे मिलेगा ज़ीरो, ज़ीरो से कितने का जंप अलाउड है, वन। तो ज़ीरो से अगर आप एक का जंप लगाते हो तो कहाँ पहुंचोगे, वन के ऊपर। कितने का जंप लगा के पहुंचे हो, एक का जंप लगा के पहुंचे हो। कहाँ पहुंचे हो, एक पे पहुंचे हो, ठीक है। एक का जंप लगाते हुए एक पे पहुंचे हो। तो अब ना एक के ऑप्शंस अपडेट कराओ, this is the perfect time to update options of A. तो मैंने बोल दिया कि भाई एक का जंप लगाते हुए पहुंच रहे हैं, तो यहाँ से ऑप्शंस होंगे zero, one and two. Zero का ऑप्शन में नहीं लिखा करते, मैंने बोला कि दो जंप अलाउड होंगे, राइट, एक का जंप और दो का जंप अलाउड होगा, ठीक है। नेक्स्ट आए वन के ऊपर, वन के ऊपर आए, अब मेरे पास इंफॉर्मेशन है कि वन से एक का जंप भी अलाउड है और दो का जंप भी अलाउड है। तो वन से मैंने एक का जंप लगाया और मैं पहुंचा टू के ऊपर, तो टू तो एग्जिस्ट नहीं करता है ना, पानी में जाएंगे सीधा, तो कुछ नहीं करेंगे। अगर मैं दो का जंप लगाता, वन से दो का जंप, तो मैं पहुंचता थ्री के ऊपर, और थ्री पे स्टोन एग्जिस्ट करता है। कितने का जंप लगाते हुए पहुंचे, दो का जंप, तो जाके थ्री के ऑप्शंस अपडेट कराओ। दो का जंप लगाते हुए पहुंचे हो तो वन, टू एंड थ्री, ये तीन ऑप्शंस आपके पास होंगे, है ना। थ्री से इतने का जंप आप लगा पाओगे।
ठीक है जी नेक्स्ट नेक्स्ट हम देखते हैं थ्री के ऊपर। तो थ्री के सामने कुछ ऑप्शंस रखे हुए हैं। अब एक बात सोचो, थ्री के सामने कुछ ऑप्शंस रखे हुए हैं, इसका सीधा सीधा मतलब है कि स्टोन नंबर थ्री तक पहुंचा जा सकता है, करेक्ट? ठीक है, तो अगर इन सारे ऑप्शंस को मैं एक्सप्लोर करता हूँ वन बाय वन, एक का जंप लगाता चार पे पहुंचता, चार पे तो जी पानी है, कोई फायदा नहीं है। दो का जंप लगाता पांच पे पहुंचता, दो का जंप लगा के पहुंचा हूं पांच पे, और पांच पे तो स्टोन रखा हुआ है, तो अपडेट कर दो भाई इसके ऑप्शंस। ठीक है, तीन से अगर तीन का जंप लगाता छह पे पहुंचता, तीन का जंप लगाते हुए पहुंचे हो छह के ऊपर, और छह पे स्टोन एग्जिस्ट करता है, तो इसके ऑप्शंस अपडेट करके आ जाओ। K, K minus one and K plus one, ये ऑप्शंस होंगे इसके। चलिए नेक्स्ट फाइव, तो फाइव के सामने ऑप्शंस रखे हुए हैं, मतलब फाइव तक पहुंचा जा सकता है। सारे ऑप्शंस को डिस्कवर करते हैं। एक का जंप लगाते तो हम पहुंचते सिक्स के ऊपर और सिक्स एग्जिस्ट करता है। ठीक है, एक का जंप लगाते हुए पहुंचो तो अब सिक्स के लिए ऑप्शंस अपडेट करने थे मुझे, तो ऑप्शंस होंगे जीरो का जंप, एक का जंप, दो का जंप, क्योंकि आखिरी जंप एक का था, है ना। Zero one and two, zero हम लिखा नहीं करते, टू पहले से लिखा हुआ है, वन इसमें ऐड कर दो। ठीक है, टू तो पहले से लिखा ही हुआ है, दोबारा लिख के क्या करोगे। ठीक है, नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन, पांच से दो का जंप, पांच से दो का जंप हम पहुंचे सात के ऊपर, सात पे तो भाई पानी है, कुछ नहीं करना। पांच से तीन का जंप हम पहुंचेंगे आठ के ऊपर, कितने का जंप लगा के, तीन का जंप लगा के। तो अब यहाँ पे ऑप्शंस दो, तीन का जंप लगा के पहुंचो तो एट के पास ऑप्शन होगा तीन का जंप, है ना, के का jump, K minus one and K plus one. पांच के तीन ऑप्शन थे, तीनों को मैंने डिस्कवर कर लिया। नेक्स्ट आया सिक्स, तो सिक्स के सामने चार ऑप्शन रखे हुए हैं, लाइए डिस्कवर करें। Six plus one seven, seven पे तो पानी है, कुछ नहीं करना। Six plus two, six plus two eight, right. हाँ जी, एट पे स्टोन एग्जिस्ट करता है। दो का जंप लगा के पहुंच रहे हो, दो का जंप लगा के, तो भाई इसके ऑप्शंस अपडेट करके आ जाओ। दो का जंप लगाएंगे तो के की value two, K minus one, K and K plus one. Two present है पहले से ही, थ्री प्रेजेंट है, तो बस इसमें वन ही ऐड करना है, करेक्ट। तो मैं पता है क्या करने वाला हूँ, ये हैश सेट रख लूंगा यहाँ पे, ताकि टू दो बार ऐड ना हो, थ्री दो बार ऐड ना हो, बस सिंपली वन ऐड हो जाए। हैश सेट रख लेंगे, सारे हैश सेट ही हैं।
यूनिक जंप स्टोर रहें ताकि यहाँ पे। चलिए दो का जंप लगा के देख लिया, अब तीन का जंप लगा के देखते हैं। सिक्स प्लस थ्री पहुँचे हम नाइन पे, नाइन पे वाटर एग्जिस्ट करता है, कुछ नहीं करेंगे। Fourth option six plus four ten, ten पे पहुँचे और टेन पे भी वाटर एग्जिस्ट करता है तो कुछ नहीं करेंगे, करेक्ट। सिक्स से सारे ऑप्शन डिस्कवर हो गए। नेक्स्ट एट, अब एट से ऑप्शंस है हमारे पास, ये चार jump, eight plus one nine, nine पे वाटर एग्जिस्ट करता है, एट प्लस टू टेन, पानी, ग्यारह पे भी पानी मिलेगा आपको, आठ प्लस चार बारह, ठीक है, बारह पे आपको स्टोन मिलेगा। तो यहाँ से अगर मैं चार का जंप लगाऊँगा तो बारह पे पहुंचूँगा, तो बारह के ऑप्शंस अभी अपडेट करके आ जाते हैं। चार का जंप लगाते हुए पहुंचोगे तो थ्री फोर एंड फाइव ये आपके पास ऑप्शंस रहेंगे, ठीक है। तो एट के मैंने सारे ऑप्शंस डिस्कवर कर लिए। अब बारी आती है ट्वेल्व की, ठीक है, ट्वेल्व की। तो ट्वेल्व के सामने कुछ ऑप्शंस रखे हुए हैं, मतलब ट्वेल्व तक पहुँचना पॉसिबल था। तीन का जंप पंद्रह पे पहुँचेंगे, चार का जंप सोलह पे पहुँचेंगे, पंद्रह पे पानी है, सोलह पे पानी है। यहाँ से अगर मैं पाँच का जंप लगाता तो मैं पहुँचता सेवनटीन के ऊपर, राइट। सेवनटीन के ऊपर पहुँच गए, return true from this. Is it possible to cross the river, है ना, पहुँच गए लास्ट स्टोन के ऊपर, तो पॉसिबल होगा ये, ठीक है। एक एग्जाम्पल और देखते हैं कि जिसके अंदर ऐसा पॉसिबल ना हो, राइट। देखो, ठीक है, तो ये एरे है zero one two three four eight nine eleven, यहाँ यहाँ पे आपके स्टोन्स रहेंगे, बाकी सारी जगह पानी रहेगा। और अगर आप इलेवन पे पहुँच जाते हो तो आपने रिवर को क्रॉस कर लिया, अदरवाइज नहीं कर पाए। चलिए, मैंने पहले एक हैश मैप लिया, जीरो के सामने एक हैश सेट स्टोर करूँगा, ऐसे ही वन के सामने हैश सेट स्टोर होगा, टू के सामने भी, थ्री के सामने भी, zero one two three four के सामने भी, एट के सामने भी, नाइन के सामने भी और इलेवन के सामने भी। ये स्टोर करा दिया हमने इलेवन के सामने।
चलो तो अब ज़ीरो ज़ीरो के सामने वन तो रख ही दिया करो, क्योंकि पहली बार एक का जंप तो अलाउड होता ही है। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं ज़ीरो से। भाई एक का जंप अलाउड है? एक का जंप लगाओगे, कहाँ पहुंचोगे? वन के ऊपर। वन के ऑप्शन अपडेट करके आ जाओ। ठीक है, नेक्स्ट वन के ऊपर आए तो दो ऑप्शन थे यहाँ पे, एक का जंप, एक का जंप लगाते हो आप टू के ऊपर पहुंचोगे, दो का जंप लगाते हो आप तीन के ऊपर पहुंच जाओगे। ठीक है, एक का जंप लगाया, दो पे पहुंचा और दो पे स्टोन एग्जिस्ट करता था। ठीक है, तो इसके ऑप्शंस अपडेट करके आ जाओ। और अगर आपने दो का जंप लगाया, तीन पे पहुंच जाओगे। ठीक है, तो इसके भी ऑप्शन अपडेट करके आ जाओ, क्योंकि थ्री भी एग्जिस्ट करता है। दो का जंप लगाते हुए पहुंच रहे हो, k minus one, k and k plus one. One के दोनों ऑप्शन मैंने देख लिए। नेक्स्ट, अब टू, टू के सामने भी दो ऑप्शन है। टू से एक का जंप लगाते तो आप थ्री पे पहुंचते और थ्री पे स्टोन एग्जिस्ट करता है। एक का जंप लगाते हुए पहुंच रहे हो तो थ्री के पास कौन से जंप अलाउड होंगे? अगर एक का जंप लगा के आए हो, आखिरी जंप एक का रहा है तो zero one and two. Zero को तो हम ऐड किया नहीं करते, वन एंड टू पहले से ही प्रेजेंट है। ठीक है, तो ऐड नहीं होंगे दोबारा। दूसरा ऑप्शन, टू से दो का जंप लगाया और चार पे पहुंच गए, चार पे भी स्टोन रखा हुआ है। दो का जंप लगाते हुए पहुंचे हो, चार के सामने मैं रख के आया k, k minus one and k plus one. ठीक है जी। नेक्स्ट अब आई थ्री की बारी, तो थ्री के पास देखो क्या क्या ऑप्शन है। एक का जंप, एक का जंप लगाओगे चार पे पहुंचोगे, तो मैं चार के ऑप्शन अपडेट करके आ जाता हूँ, one and two, one and two पहले से ही है। दो का जंप लगाया पांच पे पहुंचा और पांच पे तो वाटर एग्जिस्ट करता है। तीन का जंप लगाया, तीन का जंप भी लगा सकते हैं, तीन का जंप लगाया सिक्स पे पहुंचेंगे और सिक्स पे तो वाटर एग्जिस्ट करता है। वाटर एग्जिस्ट करता है तो कुछ नहीं करना। नेक्स्ट, अब फोर के पास क्या क्या ऑप्शन है? एक का जंप फाइव पे पहुंचेंगे, पांच पे पानी। दो का जंप छह पे पहुंचे, वहां भी पानी। तीन का जंप सात पे पहुंचे, वहां भी पानी। ठीक है, बस इतने तो ऑप्शन थे, हो गया खत्म। नेक्स्ट एट, अब सुनो, एट के सामने जो हैश सेट है उसका साइज जीरो है, तो इससे मेरे को क्या पता लगा एट तक पहुंचा ही नहीं जा सकता, क्योंकि अगर एट तक पहुंचा जा सकता होता, किसी भी तरीके से आप एट पे पहुंच रहे होते तो कितने का जंप लेके तो पहुंचते, है ना, किसी जंप को लेके पहुंचते, कोई के का जंप होता तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस तो होने चाहिए थे, है ना, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे पहुंच सकता हूँ के का जंप लेते हुए तो मैं इसके ऑप्शन पहले ही अपडेट करवा देता हूँ, राइट। ये ब्लैंक है मतलब एट तक नहीं पहुंचा जा सकता। आगे चलो नाइन, नाइन भी ब्लैंक दिखेगा, और फिर इलेवन, इलेवन भी ब्लैंक दिखेगा। फाइनली मैं रिटर्न फॉल्स कर दूंगा, इलेवन तक नहीं पहुंचा जा सकता, ठीक है। तो लाइए जी करते हैं इसको कोड। बस मेन लॉजिक हमें अपने दिमाग में क्या रखना है कि आप जिस करंट स्टोन के ऊपर खड़े हो वहां से देखो किस स्टोन के ऊपर पहुंचा जा सकता है, राइट। तो हमें यहाँ से ऑप्शंस पता होने चाहिए कि कितने का जंप अलाउड है। सारे ऑप्शन डिस्कवर करिए और जिस स्टोन के ऊपर आप पहुंच सकते हो उनके सामने अभी इसी टाइम पे जाके अपडेट कराओ कि भाई इतने का जंप लेके तुम्हारे तक पहुंच सकते हैं, तो तुम्हारे पास यही ऑप्शंस होंगे ही होंगे, राइट। उम्मीद करता हूं आपने ये बात सुन ली हो। लाओ अब कोड करने की कोशिश करते हैं इसको। कोड करने से पहले एक बार नजर मारते हैं मुझे क्या चाहिए होगा। मेरे को एक हैश मैप चाहिए और इस हैश मैप में मैं क्या डालता हूँ, की के रूप में ये सारे स्टोन्स की पोजीशन, ठीक है, और उसके सामने हैश सेट स्टोर होगा जो डिनोट करता है ऑप्शंस ऑफ जंप, कि यहाँ से थ्री के सामने वन टू थ्री कौन कौन से ऑप्शन है। वो एक का जंप भी लगा सकता है, दो का जंप भी, तीन का जंप। चलो करते हैं इसको स्टार्ट। और मुझे चाहिए होगा एक hash map of integer versus hash set. Hash set क्यों चाहिए? रिपीटेड वैल्यूज नहीं चाहिए अपने को, तो मैं बोल देता हूँ मैं, ठीक है। तो पहला काम हर जगह जाके इस हैश सेट को न्यू कराओ। आ, एक सेकंड, एक सेकंड, गलत बोल दिया मैंने। सबसे पहला काम, ये जो स्टोन्स है ना, ये सब के सब हैश मैप में ऐड कर दो। I is less than stones dot length i plus plus map में पुट करिए stones of i with new hash set.
ठीक है, सारे स्टोन्स को ऐड कर दिया और उसके सामने एक नया हैश सेट भी रख दिया। अच्छा, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मैप, ध्यान से समझना इस काम को मैं क्या कर रहा हूँ। Map dot put, in fact map dot get zero, stones of zero के ऊपर हमेशा ज़ीरो ही पड़ा होगा, या फिर इसका ऐसे ही लिख लो कि यहाँ से एक का जंप अलाउड होता ही होता है। ठीक है, तो यहाँ से आपको हैश सेट मिल गया और इसमें मैंने ऐड कर दिया वन। कुछ नहीं किया, ज़ीरो के सामने वन रखा है, ज़ीरो के सामने जो हैश सेट है उसमें वन डाल दिया। और अब हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। लगाओ भाई स्टोन्स के ऊपर loop, stones dot length I plus plus. आप निकालिए करंट स्टोन को, current stone, stones of I. ठीक है, अच्छा अब इस स्टोन से किस किस पोजीशन के ऊपर पहुंचा जा सकता है, तो करंट स्टोन के सामने जो हैश सेट पड़ा हुआ है वो निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो वही निकाल लेते हैं, set of integer options map dot get current stone. ठीक है, अच्छा मैंने सेट निकाल लिया। अब आप क्या करो, इसके ऊपर लूप लगा दो, क्योंकि सारे ऑप्शन मुझे डिस्कवर करने हैं जो सेट के अंदर प्रेजेंट होंगे, जितने भी ऑप्शन वो सारे डिस्कवर करने हैं। For int a in options, ठीक है, जितने का भी जंप अलाउड होगा वो ए में आ जाएगा। ठीक है, आ, या फिर इनफैक्ट मेरे को ऐसे लिखना चाहिए इसको, ऑप्शंस के बजाय जंप्स लिख देता हूँ मैं, और इंट जंप, एक एक करके हम सारे जंप निकाल लेंगे। फिर देखते हैं कि अगर मैं इतने का जंप लगाता तो कौन से स्टोन के ऊपर पहुंचता।
Right, current stone, current stone से मैंने जंप लगाया और जिस स्टोन के ऊपर पहुँचा उसकी वैल्यू स्टोर करवा ली, है ना। जिस पोजीशन के ऊपर पहुँचे, उसको पोजीशन बोलना चाहिए मुझे, जिस पोजीशन के ऊपर आप पहुँचे उसकी वैल्यू मैंने स्टोर करा ली। अब अगर उस पोजीशन के ऊपर स्टोन एग्जिस्ट करता है, if map dot contains की पोजीशन, अगर उस पोजीशन को कंटेन करता है मतलब वहाँ पे स्टोन रखा हुआ है, ठीक है, तो जाके आप उस, उसके ऑप्शंस अपडेट करके आ जाओ, ठीक है। तो देखो मैप डॉट पुट, या फिर simply map dot get position dot add, जितने का आपने जंप लगाया, jump minus one, jump and jump plus one, ठीक है। माइनस वन के ऊपर बस छोटा सा ध्यान रखना कि jump minus one should be greater than zero, है ना, जीरो को ऐड नहीं किया करते, बस इतना सा ध्यान रखना, ठीक है। और इससे पहले एक छोटा सा चेक लगा देता हूँ, जो पोजीशन निकाल रहे हो अगर वो लास्ट पोजीशन हुई, अगर पोजीशन लास्ट पोजीशन होती है, अगर पोजीशन लास्ट पोजीशन होती है तो आप अपने डेस्टिनेशन के ऊपर पहुँच गए और रिटर्न ट्रू फ्रॉम हेयर, ठीक है। और अगर आप लास्ट पोजीशन के ऊपर पहुँच गए हो तो यहाँ से आप रिटर्न ट्रू कर दोगे, वरना सब कुछ चेक करने के बाद लास्ट में रिटर्न फॉल्स कर दे भैया, राइट। देखो क्या क्या किया, रिवाइज करते हैं इसको फटाफट। एक हैश मैप रखा, सारे स्टोन्स को उसमें ऐड कर दिया, हर एक के सामने एक नया हैश सेट रख दिया, और stones of zero, basically zero के सामने जो हैश सेट स्टोर था उसमें मैंने वन को ऐड करवा दिया, करेक्ट, ठीक है। अब बेसिकली स्टोन्स के ऊपर लूप घुमाएँगे, एक एक करके स्टोन को निकालेंगे और वहाँ से देखेंगे कि भाई कितने का जंप अलाउड है।
ठीक है, उसके सारे ऑप्शंस को एक्सप्लोर करेंगे। तो मैंने वो हैश सेट निकाला, जितने जितने का जंप अलाउड था उन सारे जंप को एक्सप्लोर किया। अब उतने का जंप लगा के देखो कौन सी पोजीशन के ऊपर पहुँच रहे हो। अगर वो पोजीशन डेस्टिनेशन है तो रिटर्न ट्रू, अगर उस पोजीशन के ऊपर पत्थर रखा हुआ है तो जाके उस स्टोन के ऑप्शंस अपडेट करके आ जाओ, राइट। अगर वहाँ पे स्टोन नहीं रखा हुआ तो कुछ करना ही नहीं है, है ना, एल्स ब्लैंक ही रहेगा, राइट। हो गया ये कोड। आओ जी चला के देखते हैं। इससे पहले एक बार कोड को प्रिजर्व कर लेता हूँ। Now let's try to run it. तो कुछ गलती है, हमें आंसर अपना गलत मिला, तो ये देखते हैं। तो यार देखो स्लाइड से मिस्टेक कर दी हमने, लूप वन से चलाया जबकि ये लूप हमें ज़ीरो से चलाना चाहिए था, हाँ, वरना हर एक का आंसर फॉल्स ही आ जाएगा। Now let's try to submit it. ठीक है जी, हो गया सबमिट। अब मैं आपको एक बार दोबारा समझाने की कोशिश करता हूँ मैंने क्या किया। भाई किसी करंट स्टोन के ऊपर हो आप, वहाँ पे ऑप्शंस लिखे हुए होंगे कि भाई यहाँ से इतने इतने का जंप अलाउड है, तो मैं वो सारे जंप एक्सप्लोर करता हूँ और अगर वहाँ से जंप लगा के किसी दूसरे स्टोन के ऊपर पहुँच रहा हूँ, कितने का जंप लगा के गया, लेट्स से के का जंप लगा के गया, जिस स्टोन के ऊपर पहुँच रहा हूँ वहाँ पे ऑप्शंस लिखाऊँगा इसी स्टोन के ऊपर खड़ा होते हुए। यहाँ से मैंने के का जंप लगाया था तो उसके लिए के माइनस वन, के और k+1 ऑप्शन रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। और ऐसा करते हुए अगर आप आखिरी स्टोन के ऊपर पहुँच जाते हो तो रिटर्न ट्रू करा दिया, अगर ऐसा करते हुए आखिरी स्टोन के ऊपर नहीं पहुँच पाते तो लास्ट में रिटर्न फॉल्स कर दिया, करेक्ट। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। एक बार इसका ड्राई रन जरूर करके देखिएगा। Thank you very much for watching this video. Please subscribe our YouTube channel. Thank you.